मोमो chutney की बहुत ही आसान सी रेसिपी आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जिसे हम lal chutney भी कहते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले एक पैन ले लेंगे, उसमें हम तीन बड़े साइज़ के टमाटर को काट कर मैंने ले लिया है और दो बड़े साइज़ के प्याज को काट करके ले लिया है। अब उसमें जाएगा 20 से 25 लहसुन की कलियाँ, 8 से 10 सूखी लाल मिर्च, तीखा फ्लेवर को बैलेंस करने के लिए एक बड़े चम्मच चीनी, आधी छोटी चम्मच नमक और एक चौथाई छोटी चम्मच अजीना नमक। अब इसमें डाल देंगे हम पानी। तो मैंने यहाँ पे एक गिलास पानी लिया है, यानी कि 200 सौ एम एल। अब हम इसे गैस पर रखकर इसे उबाल लेंगे। सारी चीज़ों को मैं इस तरह से फैला देती हूँ। फिर इसे ढक्कन से कवर करके हाई फ्लेम पे हम 10 मिनट तक इसे अच्छे से उबाल लेंगे। जब ये अच्छे से उबल जाएगा तो टमाटर का ऊपर का जो स्किन होता है वो टमाटर से अलग हो जाएगा। तो समझिए कि सारे टमाटर प्याज अच्छे से उबल चुके हैं। पाँच छः मिनट के बाद हम इसे बीच बीच में चेक करते रहेंगे और इस तरह से इसे चला देंगे। फिर वापस से हम ढक्कन से इसे कवर करके और अच्छे से हम उबाल लेंगे। टोटल हमें इसे 10 से 15 मिनट तक हाई फ्लेम पे अच्छे से उबाल लेना है। इस chutney को बनाना बहुत ही आसान है। आप मोमो के साथ इसे सर्व कीजिए, पिज्ज़ा बनाने में आप इसे यूज कीजिए। आप इसे मोमो chutney भी कह सकते हैं, lal chutney भी कह सकते हैं या फिर pizza sauce भी कह सकते हैं। प्याज टमाटर अच्छे से उबल चुका है। आप देख सकते हैं टमाटर का ऊपर का जो स्किन है वो टमाटर से अलग होने लगा है। तो हम गैस को ऑफ कर देंगे और इसे अच्छे से ठंडा कर लेंगे, क्योंकि जब हम इसे गरम-गरम ही ग्राइंड करेंगे तो ये मिक्सी में अच्छे से ग्राइंड नहीं होगा, वो गैस बनकर ऊपर की ओर फेंक देगा। तो हम जब भी इसे ग्राइंड करेंगे ठंडा करके ही ग्राइंड करेंगे। तो ये ठंडा हो चुका है। अब मिक्सी के जार में हम इसे ले लेंगे। एक से दो बैच में हम इसे ग्राइंड करके तैयार कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे पेस्ट बनाकर तैयार कर लिया है। हम वापस से सेम पैन को ले लेंगे। पैन में हम दो चम्मच तेल डाल देंगे। तेल गर्म होते ही अब हम इसमें मसाले को डालेंगे। तो मैंने यहाँ पे डेढ़ चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर लिया है, जो कि तीखा नहीं होता है, सिर्फ कलर इससे सही आता है। अब इसमें जाएगा थोड़ा सा कसूरी मेथी। अब कुछ सेकंड के लिए हम इसे चला लेंगे, जिससे कि मसाले भून जाए लेकिन वो जले नहीं। गैस का फ्लेम हम यहाँ पे बिल्कुल लो रखेंगे। अब इसमें जाएगा प्याज और टमाटर का पेस्ट, जो मैंने पहले से बनाकर तैयार रखा था। बस इसमें मसालों के साथ थोड़ा सा इसे अच्छे से भून लेना है, जिससे कि इसका टेस्ट और कलर दोनों ही सही हो जाए। तब जाके मोमोज के साथ इसे सर्व कीजिए तो ये बहुत ही बहुत ही टेस्टी लगेगा ये chutney. तो इस chutney को बनाना बहुत ही आसान है। बस टमाटर, प्याज, लाल मिर्च, लहसुन की कलियां सभी को एक साथ उबाल लेंगे। इसे उबाल कर ठंडा कर लेंगे। ठंडा कर लेने के बाद हम इसका पेस्ट बना लेंगे। पेस्ट बना लेने के बाद थोड़ा सा तड़का लगाकर हम इसे दो से तीन मिनट तक भून लेंगे। तो आप देख सकते हैं मैं भी इसी तरह से इसे भून कर तैयार कर रही हूँ। इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगेगा इस तरह से भून लेने के बाद। लेकिन हाँ, भूनते समय इसके ढक्कन से ज़रूर कवर करते रहें, नहीं तो इसके छींटे आप तक पहुँच सकते हैं। तो केयरफुली इस प्रोसेस को करें।
आप पिज़्ज़ा बनाएं या मोमोज, सैंडविच बनाएं या बर्गर, बस इसी तरह से chutney को बनाकर उसमें यूज करें, क्योंकि इसी chutney को lal chutney भी कहा जाता है, मोमोज की chutney भी कहा जाता है और pizza sauce भी कहा जाता है। बस रेसिपी एक ही है, नाम सिर्फ अलग अलग है। तो कहीं पे भी आप कंफ्यूज नहीं होइएगा, आपको कोई lal chutney कहे, pizza sauce कहे या फिर मोमोज की chutney कहे, बस इसी को बनाना है। वैसे तो chutney बनकर तैयार हो चुकी है, लेकिन आप मार्केट जैसा लुक और टेक्सचर दोनों देना चाहते हैं तो इसमें एक चम्मच कॉर्नफ्लोर पानी में मिक्स करके इसमें डाल दीजिए। लेकिन कॉर्नफ्लोर को जब भी डालें पानी में घोल कर ही डालें। अब इसे डाल लेने के बाद अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे और दो मिनट तक हम इसी तरह से चलाते रहेंगे बिल्कुल लो फ्लेम पे। अब इसमें जाएगा एक चम्मच नमक। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार लें, कम ज़्यादा जैसा भी खाना पसंद करते हैं। नमक को इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। chutney की कंसिस्टेंसी थोड़ी सी गाढ़ी लग रही है, अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे। पानी डाल लेने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दो मिनट तक मीडियम फ्लेम पे इसे अच्छे से पका लेंगे। तो फाइनली chutney बनकर तैयार हो चुका है। इसका कलर बहुत ही परफेक्ट आया है। आपको chutney की ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आपसे मिलती हूँ फिर से किसी नए ऑथेंटिक रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।